वाली हूँ। डिज़ाइन बिल्कुल मेरा यूनिक सा है और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। इसको हम जेंट्स स्वेटर में डाल सकते हैं, बॉयज़ स्वेटर में डाल सकते हैं, कोई भी छोटे बच्चों का प्रोजेक्ट बना रहे तो उसमें भी डाल सकते हैं। गर्ल्स के स्वेटर या कार्डिगन या फिर आप टॉप वगैरह जो भी कुछ बना रहे हो तो हर तरह से ही ये डिज़ाइन सूटेबल है। मैं जेंट्स का कलर ये देखिए, ये जो कलर है मेरे जेंट्स और बॉयज़ का कलर है, आप कलर कॉम्बिनेशन अपनी पसंद का रख सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने डिज़ाइन की तरफ। ये देखिएगा जो मेरा डिज़ाइन है दो दो फंदों के मल्टीपल चलेगा। बॉर्डर के बाद एक रो मैंने इसमें उल्टी उल्टी करके उल्टी साइड से निकालनी है। अब ये सीधी साइड है, सीधी साइड से मैंने इसमें सेकंड कलर लगाया है जो मेरा वाइट है। पहले वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। यही दो फंदे हमारे डिजाइन के बार बार रिपीट होंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, एक उल्टा बनाएंगे। इसी तरह से बनाते हुए हम पूरी रो को अपनी कंप्लीट करेंगे। आप ये डिज़ाइन छोड़ के मत भागना क्योंकि डिज़ाइन ये बहुत ज़्यादा सुंदर है। जब ये कंप्लीट करूँगी तो बहुत प्यारा लगेगा। इस तरीके से बनाते हुए पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। चलिएगा कर लेते हैं पूरी रो को कंप्लीट। अब ये डिज़ाइन की मेरे सेकंड रो है और उल्टी साइड है। उल्टी साइड से हम इसको वाइट कलर से पूरी को उल्टा उल्टा बनाएंगे। पूरी रो उल्टी उल्टी बना के ही कंप्लीट करेंगे। चलिएगा बना लेते हैं पूरी रो को उल्टा उल्टा इसी तरीके से। ये देखिएगा ये डिज़ाइन के मेरे थर्ड रो है। थर्ड रो में एक फंदा मैंने वाइट बनाया, एक मैं ब्लू बनाऊंगी इस तरीके से। एक वाइट बनाएंगे, एक ब्लू बनाएंगे। थर्ड रो है ये डिज़ाइन की, एक वाइट एक ब्लू, एक वाइट एक ब्लू। इस तरह से बनाते हुए पूरी रो को हम कंप्लीट करेंगे। चलिएगा कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमारे डिज़ाइन की फोर्थ रो है और फोर्थ रो हम पूरी वाइट कलर से बनाएंगे। उल्टी उल्टी बनाएंगे, उल्टी साइड है ये इस तरीके से। पूरी रो उल्टी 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 साइड से फोर्थ रो पूरी रो को बना के कंप्लीट करते हैं। ये देखिएगा इस तरीके से। अब ये डिजाइन की मेरे फिफ्थ रो है। फिफ्थ रो भी हम वाइट कलर से बनाएंगे, सीधी साइड से, बिल्कुल सीधी सीधी। चलिएगा बना लेते हैं इसको भी सीधा सीधा इस तरीके से पूरी रो को। ये देखिएगा ये फिफ्थ रो बन के हमारी कंप्लीट होगी वाइट कलर से। अब इसको उल्टी साइड है और उल्टी साइड से हम इसका कलर चेंज करेंगे, अपना ब्लू वाला लगाएंगे।
ये पहले वाला फंदा मैं इसमें सीधा बनाऊंगी उल्टी साइड से, धागा अपनी साइड, ये वाला फंदा दूसरे वाला फंदा उल्टा बनाऊंगी। एक फंदा सीधा एक उल्टा, इसी तरह से हम स्टार्टिंग करेंगे ब्लू कलर की, जैसे हमने वाइट कलर से करी थी। एक फंदा उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, पूरी रो के बना के कंप्लीट करेंगे। चलिएगा कर लेते हैं। यह डिजाइन की सिक्स्थ रो है। अब ये सेवन्थ रो है और सेवन्थ रो भी हम ब्लू कलर से बनाएंगे, सीधी साइड है, पूरी रो को सीधा सीधा बना के कंप्लीट करेंगे। सेवन्थ रो ये इस तरीके से पूरी रो सीधा सीधा सीधी साइड से। चलिए बना लेते हैं। ये देखिएगा इस तरीके से। अब ये डिजाइन की एट रो है और एट रो में मैं एक फंदा वाइट बनाऊंगी, एक ब्लू बनाऊंगी। पर ध्यान रखेंगे जहाँ पे हमारा ब्लू है वहाँ पे ब्लू आना चाहिए, जहाँ पे वाइट है वहाँ पे वाइट आना चाहिए। पहला फंदा मेरा इसमें ब्लू है तो मैं ब्लू से बनाऊंगी, तभी आपका ये डिजाइन बहुत सुंदर लगेगा। ब्लू बनाया, दूसरे वाला वाइट है तो वाइट बनाऊंगी। सिर्फ दो फंदों का स्टार्टिंग में आप ध्यान रखना, उसके बाद पूरी रो अपने आप ही आपकी बिल्कुल ठीक बनेगी इस तरीके से। ठीक है, चलिए पूरी रो को कंप्लीट करते हैं। एक वाइट एक ब्लू। अगर आप बिगिनर्स भी हैं तो भी बहुत आराम से इस डिजाइन को बना सकती हैं। मेरे साथ साथ बनाइएगा, बिल्कुल आपको अच्छे से समझ आएगी। चलिए इस पूरी रो को बना लेते हैं। एक ब्लू एक वाइट, एक ब्लू एक वाइट। ये देखिएगा इस तरीके से। अब इसमें मैं दो रो निकाल लूँगी ब्लू कलर से, सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी। ये नाइन्थ रो है मेरे डिजाइन की और टेंथ रो भी मैं ऐसे ही निकालूंगी, उल्टी साइड से उल्टा उल्टा। सीधी साइड है, बिल्कुल सीधा सीधा बनाना है और उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बनाना है। चलिए बना लेते हैं टेन नाइन्थ और टेंथ रो भी अपनी इस तरीके से। ये देखिएगा ये डिजाइन मेरा टेंथ रो का है और टेंथ रो बन के इसकी कंप्लीट होगी। अब इसको हम वाइट कलर से पहली वाली रो से ही स्टार्ट करेंगे, यहाँ से वाइट कलर से। ये मेरे डिजाइन का फाइनल लुक कुछ इस तरह का आएगा। ये फाइनल लुक आएगा। अगर आपको पसंद आया हो तो मेरे इस डिजाइन को आप लाइक करना, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।